हेलो फ्रेंट्स आपका मेरे इस यूटूब चैनल में स्वागत है आज हम बात करेंगे माइग्रेन हैडिक या अधकपारी के बारे में इसके क्या लक्षन है क्या कारण है और इसके होमियोपेतिक इलाज के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो माइग्रेन क्या होता है माइग्रेन एक प्रकार का सिर दर्द है जो आमतोर पर सिर के एक तरफ गंबीर दर्द या संसनी पैदा कर सकता है यह अक्सर मतली उल्टी और प्रकाश और धोनी के प्रती अत्यदिक सम्मेदन शीलता के साथ होता है माईगरेन का दर्द दो घंटे से लेकर कई दिनों तक रह सकता है और दर्द इतना घंबीर हो सकता है कि यह आपकी द्यानिक गतिविदियों में हस्ट शेप करता है आप जानते हैं माईगरेन का क्या कारण है माईगरेन का सटीक कारण तो अग्यात है लेकिन उन्हें असामान्य मस्तिष्क गतिविदी का परिणाम माना जाता है जो अस्थाई रूप से मस्तिष्क में तंत्रिका, संकेतो, रहसायनों और रक्तवाहिनियों को प्रभावित करता है पहला कारण तो है जेनेटिक या अनुवानशिक कारण जेनेटिक या अनुवानशिक कारण में माईगरेन मास से बच्चे को भी हो सकता है दूसरा होता है एन्वार्मेंटल या प्राकर्तिक जैसे लाइट, दोहनी और प्रदूशन तीसरा स्ट्रेस या तनाव लेना, जो अधिक तर तनाव लेते हैं उनको माईगरेन की प्रावलम हो सकती है हार्मोनल चेंजेस, हार्मोनल चेंजेस होने पर भी माईगरेन हो सकता है और माईगरेन के समस्या अधिक तर महिलाओं को देखी गई है माइग्रेन के लक्षन क्या होते हैं माइग्रेन में आधा सिरदर्द होता है और दूसरा है औरा इसमें शामिल हैं जैसे द्रस्य समस्या है देखने में समस्या जैसे चमक्ती रोष्णी जिगजग पैटन या आधे धब्बे दिखना सुन्नता या पिन और सुईयों की तरह एक जुन्जुनी संसनी जो आमतोर पर एक हाथ में शुरू होती है और आपके चेहरे, होटो और जीब का प्रभावित करने से पहले आपकी बाहां को उपर ले जाती है चक्कराना या असंतुलन होना संतुलनता बिकरना, बोलने में कठिना ही होना ये सब माइगरेन के लक्षन अब बात करते हैं इसकी होमेपेथिक दवाओं के बारे में रेस्क्यू रेमेडी, अगर माइगरेन टेंशन के कारण हो तो आप आगे जो तीन मेडिसिन बताई गई हैं उनके साथ इसका यूज करें रेस्क्यू रेमेडी को आप दिन में दो बूंद और रात को दो बूंद सिधे जवान पर ले स्पाईजीलिया 30CH अगर आपको लेफ्ट साइडिट सिर्दर्द हो या लेफ्ट साइड की नाक भरी होने के कारण सिर्दर्द और अगर आपको लेफ्ट साइड पेट में भी दर्द हो तो आप स्पाईजीलिया 30CH को दो बूंद सुगा और दो बूंद शाम को ले सकते हैं ये सभी में काम आती है सैंगुनेरिया केंडेंसिस 30CH सैंगुनेरिया का सिर्दर्द ज्यादातर राइट साइड होता है तो अगर आपको राइट साइड का सिर्दर्द है और अगर आपकी राइट साइड की नाक भरी होने के कारण सिर्दर्द होता है तो आप sanguneria 30CH दो बुन दिन में और दो बुन शाम को ले सकते हैं आखरी medicine है iris versiclore 30CH migraine और gastric type of headache के लिए बहुत अच्छी दवा है अगर आपको gas बनने के कारण सिर्दर्ध होता है तो आप iris versiclore 30CH को दो बुन सुवह और दो बुन शाम को ले सकते हैं अगर आपके election iris versiclore से मिलते हैं तो iris versiclore और rescue remedy दोनों को यूज करें और अगर आपके election sanguneria से मिलते हैं तो sanguneria और rescue remedy को यूज करें और अगर आपके election spigelia से match करते हैं तो spigelia और rescue remedy दोनों का यूज करें ये बहुत ही effective दवा है migraine के लिए दोस्तों इन सभी दवाओं का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ से जाकर भी देख सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीस लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें